Hello viewers, now I am going to give you a tip regarding to the 4000 hours of watch time, which is very essential for the YouTube partner program and monetization. आपको monetization YouTube partner program के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा पूरा कीजिए। तो 1000 सब्सक्राइबर तो आपके पूरे हो जाते हैं, लेकिन 4000 घंटा पूरा करना बहुत कठिन होता है। तो उसके लिए सबसे पहला क्राइटेरिया है कि आप अपनी वीडियो को लॉन्ग बनाइए। जब आप वीडियो को लॉन्ग बनाइएगा तो आपका watch time का वॉच एवरेज ज़्यादा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो कुछ देर तो देखेगा और शॉर्ट वीडियो होगी तो उसका व्यूज़ तो ज़्यादा होगा, सीटीआर ज़्यादा होगा, लेकिन उसका watch time ज़्यादा नहीं होगा। तो ये देखा गया है कि शॉर्ट की अपेक्षा में watch time लॉन्ग वीडियो का ज़्यादा होता है, इसलिए आप अगर watch time बढ़ाना है तो अपने वीडियो को बड़ा बनाइए जिससे आपका watch time बड़ा बढ़ जाए। ऑप्टिमाइज, सेकेंड टिप है optimize your YouTube video for YouTube search. आपका सर्च में अगर वीडियो आएगा तो आपका वीडियो ज़्यादा देखा जाएगा। अब सर्च में कैसे आएगा उसके लिए आपको ऐसा टॉपिक चुनना पड़ेगा जिसकी सर्च ज़्यादा हो लेकिन उसमें कंपटीशन कम हो। तो ऐसा कीवर्ड ढूंढना पड़ेगा, ऐसा वायरल टॉपिक ढूंढना पड़ेगा जिसमें सर्च तो ज़्यादा हो लेकिन कंपटीशन लो हो। Then optimize your video title, description and keyword for YouTube SEO. तो और उसके बाद आपको उस वीडियो का टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड जो है ऐसा सेलेक्ट करना पड़ेगा जो सर्चेबल हो और ज़्यादा से ज़्यादा रैंक करता हो, तो आपका वीडियो भी सर्च में आएगा और ऑप्टिमाइज होगा। Create a custom thumbnail for your YouTube video. ऐसे तो जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो तीन फ्रेम YouTube देता है कि आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं एज अ थंबनेल, लेकिन हमारी एडवाइस है कि आप अपने वीडियो का थंबनेल खुद बनाइए। नेक्स्ट है आपका add video card to your video. अब आप अपने वीडियो में पांच I card लगा सकते हैं और अगर ऐसा कोई वीडियो है जिसमें आपको बार-बार कुछ और डिटेल देना है तो वो आपने अगर किसी वीडियो में बनाया है तो उसको I card में लगा दीजिए, सजेस्ट करिए, जिससे कि आपका व्यूअर उस वीडियो को भी देखे जो आपने सजेस्ट किया है I card में। तो उससे क्या होगा, आपका इस वीडियो को देखने के बाद वो उस वीडियो को भी देखेगा और सजेशन में आपके पांच वीडियो जो आप लगा दीजिएगा वो भी आ जाएंगे। तो उसमें से जो उसको बेस्ट लगेगा उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो वीडियो वो देख पाएगा। नेक्स्ट है create end screen for for your video. अब एंड स्क्रीन में दो video, playlist, subscriber, channel link, ये सारे ऑप्शंस होते हैं, वो आप अपने वीडियो की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट टिप है recommend related video in your video description and comment. आप केवल एंड स्क्रीन और आई टैब में ही वीडियो को रिकमेंड नहीं कर सकते हैं, बल्कि आप डिस्क्रिप्शन में भी अपनी प्लेलिस्ट और वीडियो को रिकमेंड कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई वीडियो आपने बनाया और वो वीडियो से रिलेटेड कोई दूसरा वीडियो है तो आप उसको रिकमेंड कर सकते हैं अपने कमेंट में और उसको पिन कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में आप उसको दे सकते हैं। Add your video to playlist. अब आप अपनी प्लेलिस्ट में भी वीडियो को ऐड कर सकते हैं। जैसे आपके कई टॉपिक हैं तो आप टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट बना लीजिए और उसमें अपनी वीडियो को प्लेलिस्ट के अंदर रखिए। प्लेलिस्ट सिंपल प्लेलिस्ट एक होनी ही चाहिए, लेकिन अगर कई प्लेलिस्ट हैं तो उसको सीरीज़ वाली प्लेलिस्ट बनाइए। सीरीज़ वाली मीन्स है कि एक वीडियो के बाद दूसरे वीडियो की रिक्वायरमेंट देखने वाले को होगी, अगर अच्छा आपका व्यूअर है तो वो एक वीडियो के बाद दूसरी वीडियो को लगातार देखेगा और हो सकता है वो पूरी प्लेलिस्ट आपकी देख ले, तो उससे आपका watch time बढ़ जाएगा। Share a playlist instead of video. अगर आप कोई वीडियो शेयर करना चाहते हैं तो उसकी जगह पर आप प्लेलिस्ट को शेयर कर सकते हैं और प्लेलिस्ट शेयर करने पर आपका वीडियो प्लेलिस्ट जो जब आदमी देखेगा तो YouTube जो होता है ऑटो प्ले करता है प्लेलिस्ट को, तो एक के बाद एक वीडियो अपने आप रन होने लग जाती है, जिससे आपका watch time बढ़ जाएगा। Promote your video on social media. अब सोशल मीडिया पे आप प्रमोट करते हैं तो YouTube भी उसको प्रेफर करता है क्योंकि उसको और सब्सक्राइबर मिलते हैं दूसरे चैनल से और उसके बदले में वो आपको रिवॉर्ड देता है। तो ये लोग जो कहते हैं कि सोशल मीडिया पे लिंक नहीं डालना चाहिए, वहाँ पर डालना चाहिए, लेकिन लिमिटेड उन ग्रुप्स में डालिए जिसमें उसकी रिक्वायरमेंट हो, जहाँ पे लोग उसको देखें, जिससे कि न्यू सब्सक्राइबर आपको मिलेंगे और YouTube को भी न्यू व्यूअर्स मिलेंगे जो कि वीडियो को देखेंगे। तो YouTube के प्लेटफॉर्म में फ्रेश सब्सक्राइबर आएंगे तो वो उसके लिए अच्छा है। ऑडियंस, और आप ही जानिएगा कि आपके कौन से आइडिया सब्सक्राइबर बेस्ट हैं अदर चैनल्स पे, अदर प्लेटफॉर्म्स पे, तो आप उनको रिकमेंड करिएगा YouTube की वीडियो, तो वो ज़्यादा अच्छे से उसको देखेंगे।
और अपना लक आप खुद ही बना सकते हैं जब अपने 4000 घंटे को पूरा करके। और वो कैसे पूरा होगा? जब आप अपने वीडियोस को अपने ऐसे फ्रेंड सर्कल में शेयर करिएगा जो आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और उनको प्रमोट करें कि वो आपके वीडियो को शेयर करें। उनको जब आप प्रमोट करिएगा कि वो आपके वीडियो को शेयर करें, जैसे कि अगर आपने, आप खुद ट्वीट करिए और किसी को प्रमोट करिए कि वो रीट्वीट कर दे आपका वीडियो अपनी लिंक के साथ, तो वो ज़्यादा बूम करेगा और लोग आपके वीडियो को ज़्यादा देखेंगे क्योंकि किसी ने आपके वीडियो को रिकमेंड किया है। तो जब आपका वीडियो कोई रिकमेंड करेगा तो आपका वीडियो लोग ज़्यादा देखेंगे। इसी को प्रमोशन कहते हैं। जैसे बड़ा क्रिएटर जब आपके वीडियो को लोगों में बोल देता है कि इस, इनके वीडियो को देखिए, तो लोग आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखते हैं और आपका वीडियो पे व्यूज़ आते हैं। गो लाइव ऑन YouTube. अगर आपके पास सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, watch time नहीं बढ़ रहा, तो आप लाइव आकर भी अपने watch time को बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी और फिक्स करना पड़ेगा टाइम और डेट और समय कि किस समय आप लाइव में आ पाएँ। इसके बाद आप प्रीमियर कर सकते हैं अपने वीडियो को। प्रीमियर करने से क्या होगा, जिस समय आप वीडियो लोड अपलोड करते हैं उसी समय वो चलने चलता है और आ, उसमें लोग आके आपसे चैट भी कर सकते हैं, उसमें आके आपके वीडियो को देख भी सकते हैं और उसके बाद वो प्रीमियर वीडियो वीडियो में कन्वर्ट हो जाता है। तो एक पूरा चांस आपको मिलता है कि आपका वीडियो फुल रन हो जाए with chatting, with subscriber, with viewers. तो this is a new feature which is very helpful to increase the watch time. Use YouTube to live stream from webinar. और अगर वेबिनार आप करते हैं, किसी आपने बिजनेस पर्पस के लिए अपने लाइव स्ट्रीम की है, तो वो भी आपको हेल्पफुल होगी और वो कम से कम एक घंटे या दो से तीन घंटे तक या तीस मिनट से दो से तीन घंटे तक हो सकती है, जिससे कि आपका watch time बढ़ जाएगा। और वेबिनार के लिए पहले से आपको लोगों को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। Create an online course and host your video. आप ऑनलाइन कोर्स बनाइए और अपने वीडियो को होस्ट करिए, जिससे कि आपका वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें। और वो बहुत सिंपल है कि YouTube के वीडियो में अपने वीडियो को एम्बेड करिए या ब्लॉग्स पे अपने वीडियो को एम्बेड करिए, तो इससे क्या होगा कि आपका ट्यूटोरियल वीडियो लोग ज़्यादा देखेंगे। Create a video and campaigns. अब आप एक तरीका और है कि ऐड के थ्रू अपने watch time को बढ़ा सकते थे, लेकिन अब YouTube में एक अपडेट आ गया है कि आप ऐड के थ्रू watch time नहीं बढ़ा सकते हैं, तो सब्सक्राइबर तो बढ़ा ही सकते हैं। तो आप कैंपेन लगा करके सब्सक्राइबर को बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से आप YouTube पे अपने watch time को बढ़ा सकते हैं और उससे आपका watch time जल्दी बढ़ेगा। अब आपका watch time कैसे कैलकुलेट होता है, उसके लिए आपको 24 घंटा से आपको 4000 घंटे को डिवाइड करना पड़ेगा, तो आपका एक सौ छाछठ दिन आएगा 365 दिन में। तो 24 घंटा से जब डिवाइड करिएगा तो एक सौ छाछठ दिन और 16 घंटा आएगा, मतलब आपको एक सौ छाछठ दिन इंटू ट्वेंटी फोर और 16 घंटा लीजिएगा तो आपका 4000 घंटा बनेगा। तो आपको इसको पाने के लिए एक सौ छाछठ व्यू चाहिए और कंटिन्यूअस 16 घंटे तक चाहिए, जिससे कि आपका 4000 घंटा पूरा हो जाए। तो एक सौ छाछठ दिन में आपका 4000 घंटा तभी पूरा होगा जब 16 घंटा रोज वो देखें। तो इस तरह से आप 4000 आवर को कैलकुलेट कर सकते हैं। और हमने पहले भी एक बार एक वीडियो में बताया था कि कैसे आप watch time को कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आता है तो उस वीडियो को, शॉर्ट वीडियो हमने बनाया था, उसको देख लीजिएगा, उससे आपको watch time कैलकुलेट करना आ जाएगा। So this is all today viewer. If you like this information please share and subscribe my channel Ratan Agarwal IT Informer. Thank you.